हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ आप लोग बहुत अच्छे होंगे। बढ़ती वज़न कम करने के लिए हम क्या कुछ नहीं करते, जिम जाते हैं, एक्सरसाइज करते हैं, फिर भी देखा जाता है हमारे जो वज़न है वो कम ही नहीं हो रहा है। घर की कुछ चीज़ों से ही हम आसानी से बिना एक्सरसाइज करके ही वज़न को कम कर सकते हैं। कई बार तो देखा जाता है जो महिलाएँ होता है ना, जब सीजरियन पोजीशन में बेबी होता है फिर क्या होता है, belly fat ना बहुत ही तेज़ी से बढ़ने लगता है, जो देखने में बहुत ही ज़्यादा बुरा लगता है। और जो हम हाउस वाइफ होते हैं तो बहुत ही काम में बिज़ी रहते हैं या जिम एक्सरसाइज करने के लिए समय नहीं रहता है, तो हम घर में मौजूद चीज़ों से ही अगर इस तरह का कोई हेल्थ ड्रिंक तैयार करेंगे तो हमारा जो वज़न है ना एक हफ्ते में आधा कम हो जाएगा। इतना ताकत है ये पावरफुल पानी में। बहुत ही useful tips बताने वाली हूँ। आपका जो वेट है ना वो आसानी से कम हो जाएगा, आप सोच भी नहीं सकते हैं। तो चलिए कैसे हम वज़न कम कर सकते हैं हम हमारे घर में चीज़ों से, जो चीज़ हमारे किचन में अवेलेबल होता है। मैंने यहाँ पर एक बर्तन में ले लिया है पानी, दो ग्लास पानी ले लिया है। पानी को गैस के ऊपर रख देंगे, फिर इसके अंदर कुछ चीज़ हम डाल देंगे। मैंने पहले जो चीज़ ले लिया है तेज़ पत्ता। बालों के लिए भी तेज पत्ता बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल माना जाता है, क्योंकि इसके अंदर जो पौष्टिक गुण होता है हमारे बाल लंबे करने के लिए बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल माना जाता है। ब्लड शुगर नियंत्रण करते हैं। अगर आपका हजम में होने समस्या हो रहा है, हजम होने के लिए भी ये सहायक है। और एक चीज़ इसमें डाल देंगे, वो है मेथी दाना। हम सभी लोग जानते हैं मेथी दाना हमारे स्किन के लिए, बालों के लिए अमृत माना जाता है। ये बीमारी ठीक करती है ये तेजपत्ता मेथी दाना। हाई प्रेशर, ब्लड शुगर या हार्ट का बीमारी हो फिर भी ये बहुत ही ज़्यादा काम का चीज़ है। और एक चीज़ डाल देंगे, वो है जीरा। जीरा भी बहुत ही अच्छा माना जाता है, हमारे शरीर में रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाती है ये जीरा। इसके अंदर भरपूर मात्रा में होता है एंटीऑक्सीडेंट, जो हमारे त्वचा को खूबसूरत बनाने के लिए बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल माना जाता है। जो हमारे शरीर में अगर कई बार देखा जाता है ना, सर्दियाँ लगने के कारण बार बार बीमार पड़ जाते हैं, ठंडा लग जाता है, बहुत सारे बीमारियों से छुटकारा पा सकते हैं एक पानी की मदद से। इसको क्या करेंगे, अच्छे तरीके से ना उबाल लेंगे। और एक चीज़ हम इसमें डालेंगे, वो है अदरक। अदरक तो हम चाय में सभी लोग खाते हैं। वेट लॉस करने में अदरक बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल माना जाता है। सारे जो चीज़ है हमारे किचन में अवेलेबल होता है। इसको हम क्या करेंगे, अच्छे तरीके से पाँच मिनट के लिए बॉयल कर लेंगे। देखिए पानी गर्म होने से ही पानी का जो कलर है ना चेंज हो रहा है। ये पानी फ्रेंड आप यकीन मानिए बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल है। मैं खुद ट्राई करती हूँ और बहुत ही अच्छा रिज़ल्ट भी मिला है। मेरा जब बेबी हुआ था ना, मेरा belly fat बहुत ज़्यादा बढ़ गया था। छोटा बेबी है, जिम भी नहीं जा सकते, घर पर भी एक्सरसाइज नहीं कर सकते। फिर मैंने ये tips अप्लाई किया है गूगल से सर्च करके। ये पानी मैं खुद तैयार करती हूँ, बहुत ज़्यादा तैयार करती हूँ और एक दिन में तीन बार मैं इसको यूज़ करती हूँ। देखिए मैंने इसको पाँच मिनट के लिए ढककर अच्छे तरीके से पका लिए हैं। सारे जो चीज़ मैंने इसके अंदर डाले थे ना, उसका जो उपकारी गुण है पानी में चला आया है। कलर भी चेंज हो गया है, एकदम से पानी डार्क येलो कलर हो गया है। इसको आप क्या करेंगे, गैस को बंद कर देंगे। इसको हम कैसे पिएंगे, जो हमारे वेट एकदम से कम हो जाएगा, belly fat कम हो जाएगा। पहले इसको क्या करेंगे, थोड़ा सा ठंडा करेंगे। जिस तरह से हम चाय पीते हैं ना, उतना ज़्यादा गर्म नहीं, थोड़ा गर्म, गुनगुना गर्म हम पिएंगे इसको। इसको ग्लास में मैं इसी तरह से डाल रही हूँ। आप चाहे तो छन्नी की मदद से छान भी सकते हैं। इसके अंदर और दो चीज़ हम ऐड करेंगे। क्या ऐड करेंगे चलिए देख लेते हैं। इसके अंदर दे देंगे नींबू। नींबू में भरपूर मात्रा में विटामिन सी होता है, जो हमारे त्वचा को गोरा बनाने के लिए बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल माना जाता है। वेट भी लॉस करने के लिए बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल है नींबू। सा शहद मैं इसमें मिला रही हूँ। अच्छे तरीके से नींबू और शहद को मिला लेंगे। अगर आपके शरीर में थायराइड है वो भी कम कर देगा इस पानी की मदद से। थायराइड कम करने के लिए ये पानी अमृत माना जाता है। तो इसको हम कैसे पिएंगे, आप किसी भी वक्त इसको पी सकते हैं, सुबह में या शाम में, दोपहर में। मैं तो तीनों टाइम इसको पीता हूँ और बहुत ही अच्छा रिज़ल्ट भी मिला है। देखिए मेरा वेट आप देख सकते हैं, मैं ज़्यादा मोटे भी नहीं हूँ, एकदम पतले भी नहीं हूँ, परफेक्ट वेट है मेरा। ज़रूर अप्लाई कीजिएगा, सात दिन में ही आपका जो वेट है ना बहुत ही कम हो जाएगा, आप भी हैरान हो जाएंगे। फिर मुझे कमेंट करके बताना ये tips कैसा लगा आप लोगों को।